नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। पिछली वीडियो हमने CIBIL Score के बारे में बताई थी भैया, जो फ्री में आप CIBIL Score कैसे चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उसके ऊपर जाकर चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद बहुत सारे लोगों के कमेंट आए कि हम अपने CIBIL Score को है ना इधर इंप्रूव कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे भैया पांच ऐसी मिस्टेक जो हमें अवॉइड करनी चाहिए ताकि जो हमारा CIBIL Score है इधर इंप्रूव हो सके। देखिए एक बात आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं ना, जो CIBIL Score होता है वो हमारे जो क्रेडिट वर्दीनेस है उसको इवेल्युएट करता है। जब भी हम किसी भी बैंक एनबीएफसी कंपनी के पास जाते हैं तो सबसे पहले वो हमारा CIBIL Score देखते हैं और हमारे CIBIL Score ही डिसाइड करता है कि भैया हमें कितना परसेंटेज इधर लोन मिलेगा, कितना हमारा जो लोन है भैया कितने अमाउंट का इधर सैंक्शन होगा। और जो CIBIL Score है ना भैया किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के लिए जो हमें बेटर जो लोन के जो टर्म है वो भी देने में इधर जो CIBIL Score है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो आज की इस वीडियो में भैया पांच ऐसी जो मिस्टेक्स हैं उनको हमें अवॉइड करना चाहिए। एक एक पॉइंट इधर हम बारीकी से कवर करते हैं। सबसे पहले मिस्टेक होती है कि CIBIL Score को रेगुलरली चेक नहीं करना। आप लोगों ने देखा होगा जो हम अपना जो CIBIL Score है इधर जो रेगुलरली है वो चेक नहीं करते। एक बात अच्छी तरह से जान लीजिए, जो CIBIL Score है हमारे क्रेडिट रिलेटेड जो पूरा डाटा वो CIBIL Score के अंदर रहता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भैया जो CIBIL Score है ना हमें इधर है ना रेगुलरली उसको चेक करते रहना चाहिए कि भैया जो CIBIL Score के अंदर जितना भी हमारा क्रेडिट का रिलेटेड जो डाटा जो ट्रांजैक्शन डाटा वो अप टू डेट है या नहीं है। और कई बार होता क्या है कि हमारे CIBIL Score के अंदर कोई एरर आ जाता है, अगर हम उसको रेगुलरली चेक नहीं करते हैं तो भैया बहुत लेट हो जाता है उस एरर को देखने में, उसको भैया जो है ठीक करवाने में, और जिससे एक जो नेगेटिव इंपैक्ट है ना हमारे CIBIL Score के ऊपर पड़ता है। इसलिए हमें अपना जो CIBIL Score है साल में कम से कम एक या दो बार है इधर अपना जो CIBIL Score चेक कर लेना चाहिए। तो सेकंड मिस्टेक ये होती है कि जो लोग है अपने जो क्रेडिट कार्ड है उसको मैक्स आउट कर देते हैं। आपके क्रेडिट यूटिलाइजेशन रेशो यानी कि आप कितना अमाउंट क्रेडिट यूज करते हो when compare to आपको कितना क्रेडिट मिला है, ये वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है आपके CIBIL Score के लिए। तो जब आप मैक्स आउट करते हो क्रेडिट कार्ड तो आप क्रेडिट यूटिलाइजेशन रेशियो है ना उसको आप बढ़ा रहे हो, जो CIBIL Score के लिए जो नेगेटिव इंपैक्ट है करता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए आपकी जो जितनी भी क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट है उसका जो थर्टी परसेंट तक है उसको आप यूज कीजिए और समय पर आपका जो है क्रेडिट कार्ड का बिल इधर पेमेंट कीजिए। तीसरा जो मिस्टेक है वो आता है लेट पेमेंट। कई बार आप लोगों ने देखा होगा जो लोग है या तो जो ईएमआई है या फिर जितना भी जो पेमेंट चल रहा है उसको पे नहीं करते हैं या फिर उसकी पेमेंट करने में लेट कर देते हैं। तो जितने भी ये जो बैंक है, एनबीएफसी कंपनी है या जितने भी जो लेंडर हैं ये लेट पेमेंट्स को एंटरटेन नहीं करते हैं। तो इसका जो बहुत ही जो बैड इंपैक्ट है आपके CIBIL Score के ऊपर इधर पड़ता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए जितने भी आपका कोई लोन चल रहा है, कोई ईएमआई चल रही है, क्रेडिट कार्ड का बिल है, जो पेमेंट्स है आप उसको टाइम पे पे कीजिए। और अगर इसको टाइम पे पेमेंट नहीं कर पा रहे तो आप अपने जो है लेंडर से बात कीजिए और जो और ऑप्शन है उनको इधर भैया चूज कीजिए। लेकिन इधर जो लेट पेमेंट है और जो पेमेंट नहीं करना है उसको हमेशा ही अवॉइड करना है, नहीं तो इसका जो बहुत ही जो बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट है CIBIL Score के ऊपर पड़ता है। तो जो फोर्थ मिस्टेक है कॉमनली यूज करते हैं ओल्ड क्रेडिट कार्ड को क्लोज करवाना।
आपके क्रेडिट हिस्ट्री की लेंथ एक मेजर फैक्टर है CIBIL Score को डिटरमाइन करने के लिए। तो जब भी आप जो ओल्ड क्रेडिट कार्ड क्लोज करते हैं तो आपकी जिस लेंथ को कम करा रहे हो, जो CIBIL Score को भी इधर कम रखेगा। तो इस मिस्टेक को अवॉइड करने के लिए हमेशा जो आपके जो ओल्ड क्रेडिट कार्ड है उनको क्लोज करने से पहले बहुत अच्छे से सोचिए और जो आपके जो नए क्रेडिट अकाउंट्स है उनको एक्टिवेट रखिए अगर क्लोज करना है तो भी। दोस्तों फाइनल मिस्टेक इधर होती है मल्टीपल लोन अप्लाई करना। देखिए जब भी हमें किसी लोन की रिक्वायरमेंट रहती है तो उसके लिए हम जाते हैं लेंडर के पास। लेंडर जो है लोन देने से पहले भैया इधर है CIBIL Score चेक करता है। उसको CIBIL Score चेक करने के लिए वो जो एक इंक्वायरी क्रिएट करता है जिसको हार्ड इंक्वायरी बोलते हैं, वो हार्ड इंक्वायरी भैया हमारे CIBIL Score को इधर है डाउनग्रेड करती है। तो हमें जो मल्टीपल जो लोन की एप्लीकेशन है उसको अवॉइड करना है, क्योंकि जब भी जो हम लोन की एप्लीकेशन लगाते हैं वो रिजेक्ट होता है तो इसका जो बैड इंपैक्ट है हमारे इधर CIBIL Score के ऊपर पड़ता है। अगर आपका रिसेंटली कोई जो लोन एप्लीकेशन है अगर रिजेक्ट हुआ है तो उसके तुरंत बाद आपको जो लोन के लिए दोबारा अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि जो इसका जो एक बैड इंपैक्ट है उसका CIBIL Score के ऊपर पड़ेगा और जो CIBIL Score है इधर हमारा डाउनग्रेड होता है। दोस्तों अगर CIBIL Score के बारे में कोई भी डाउट हो तो आप Piramal Finance की वेबसाइट इधर चेकआउट कर सकते हैं। फ्री CIBIL Score कैलकुलेटर भी इधर आपको जो मिल सकते हैं और आपको वहां और उनके हाईली जो क्वालिफाइड एक्सपर्ट है आपको हेल्प करेंगे बेस्ट फाइनेंशियल बेनिफिट इधर पाने के लिए। लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप अभी जाकर चेकआउट कीजिए। और दोस्तों अगर आपको ये सीरीज पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपका कोई कमेंट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। Piramal Finance का दोस्तों जो ये चैनल है इधर आप सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है इधर प्रेस कर लीजिए भैया, जैसे ही हम जो नई वीडियो डालें तो उसका जो नोटिफिकेशन है आपके पास आ जाए। और दोस्तों नेक्स्ट किस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं वो भी मुझे इधर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरह फाइनेंशियल टॉपिक के साथ नई वीडियो के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।